हालो, नोस्ते, आजा हमिए योट अरको पारासाई ठैलने हो, नाम हो टेनिया सोलियम टेनिया सोलियम जसलाए पिग टेप वर्म पनी होँ चन यो टेनिया को कॉमन नेम टेप वर्म हो, टेニया का दीफ्रेंट वेराई टेंट वराईटीज अब वना Caesar डिफ्रेंट वेराइटीज मद्धे यह उटा हो टैनिया शोलियम। पिग टेप वर्म हन्चन, पिग को रोल इनियर को लाइफ साइकल मा देखेंचा। टैनिया शोलियम फाइलम प्लैटी हेलमेंथिस को यह उटा मेंबर। तो हिशाब ले ये लाहिप फ्लैट वर्म पनी भन्चन। यह भंदागारी हामी ले प्रोटोजूआण पारासाइट्स को समंध मा देखे जो। टैनिया शोलियम र येस्ता थोप्रे फ्लैट वर्म साम्रो कोर्स मा राक्या चन। टैनिया सोलियम लाहे टेप वर्म किना भन्चन होला। इन फैक्ट यसको बोडी लामो फ्लैट र टेप लाइक देखें चा। कुन टेप त दरजी हरूले यूज़ गरने जुन टेलर सरुमा यूज़ गरने चा। लांग रीवन लाइक जसमा डिफरेंट लाइनिंग्स त्यों हिसाब को बोडी देखें को ना ले इसलाइ टेप वर्म भन्ने गरने चा। टेप वर्म अथवा टैनिया सोलियम को सिस्टमेटिक पोजीशन हरने हो बने यूज़ फैलम प्लैट हेलमेंज़ को मेंबर। फैलम प्लैट हेलमेंज मां बोडी फ्लैट होया है का वर्म लाइक क्रियेचर सरू राखीयेकों। क्लास सिस्टोडा आंतरगे दाऊंचन टैनिया सोलियम। CYSTODO कारण हो इनिहरुको Elongated Body रहुखस देखिंगी चाहें Hooksa Attachment मा शाकर आठाचमेंट मा मतात्वए उचандर Attachmentautos को Tissue सब 보도 क्लास CYSTODO आनि Cyclophilid E-Order नाम हो यह साइक्लोफिलीडी अंतरगत राख्येको कारन येसको स्कॉलेक्स जुन हेड रिजन हामी यहाँ डाइग्राम हेड़े राइचां यहाँ अल्मोस्ट ग्लोबुलर रह यहाँ फोर सकर्स हरू चारोटे इक कॉर्नर मा चारोटा सकर्स मल्ती सेग्मेंटे बोड़ी मा थुप्रेइश सेग्मेंट चारोट खंड खंड परेगौ बोड़ी यहाँ तोल जुन एडल्ट टेपवर्म को डाइग्रम हो यहाँ महाँ हरन सक्षम्, थुप्रेइश सेग्मेंट सरूचन् विद ग्लोब लाइक हेड तो हिसा आपले साइक्लो फिलीडी अंत्रगत राखिएको जीनस टैनिया रा स्पिसीज सोलियम यह दुबे मिले रा उसको सैंटिफिक नेम होना जान चा तैनिया सोलियम को कॉमन नेम पिग टेप वर्म कारण पिग को रोल देखिन चाहिए नियोरको लाइप साइकल मा यो टेप वर्म डाइजेनेटिक इंडो पारासाइट हो जसको लाइप साइकल मैन रपिग दुएवटा होस्ट मा पूरा होने गर छा सो हैबिट, हैबिटाट और दिस्टिबूशन को हिसाब लेहरनेव भने तैनिया कॉस्मो पॉलिटन इन दिस्टिबूशन को वल्ड वाइड विश्व भरी इन फैक्ट विश्व को करीब-करीब हरे कंट्री जरुमा भेटीं चाहिए एस्पेसेली यो पार्केटर्स हरु मा पार्क चाहिए बंगुर को मासव्त लाइब हों चाहह्ँ चो इनिहरो को इंफेक्शन बंगुर को मासु भाटा हुने गरचन चो पोर्क इाटर्स बंगुर को मासु खाने चलन जो न रेंज मां देखिन चैं तेहां इनिहरो खुब कामण हुन चैं हम्रो लोकायलिटी मां, especially पहारी भेग मांता देखिन चैं बंगुर को मासु खाने चलन तो हिसाब ले त्याहाँ पने एसका infections खूब देखेंचा बंचन बंगुर को मासु Muslim हरो खान देना तो हिसाब ले तिनी रुमा एसको infection देखेंचा आउने याऊ, बस्चन कहा है होता adult tania, जुन बयस्क, developed, mature, adult tania is found in small intestine यो स्मॉल इंटेस्टाइन मा जुन तीनोडा पार्ट्स दुओडनम, जेजुनम, इलियम यूजवली अपर जेजुनम मा भेटिने गर्चनु इन्फेक्टेद पर्शन को तैसे लेसलाई, इंटेस्टाइनल इंडो पारसाइट भन्चनु अब आउने येसको हैबिट को सम्मॉहरी राला हूं, टैनिया एक किसिम को इंटेस्टाइनल इंडो पारसाइट हो, मानिसमा भेटिने, that causes the disease, टैनियासिस, यो रोग को नाम, टैनिया कही नाउमा राख्येको टैनियासिस, इत इस डाइजनेटिकी नेचर, बने को दुए वटा होस्ट मा आपनो लाइफ साइगल पूरा गरने, man is the primary host, and pig is the secondary host, मानिस इसको लागी primary host, जहां इने वले sexual reproduction परफॉर्म गरने गर्चन, तरह भंगुर को किसमा, और sexual reproduction लाड़ बले स्टेज, तो इस आबले पिग अथवा बंगुर, इसको secondary host होना जांचा, आउने हो, इसको morphology को समना, morphology बनाले external feature, यह जो डाइग्राम आम हेटे दाएचाम, यो adult tapeworm को, तैनियासोलियम को डाइग्राम, यह समा, anterior end of the body, small, narrow, और यो narrow body, विस्तार ही फराकिलो होना जांचान, और पोस्टेर इंड, wide, यो एकदमें लामो, करीकरी दू-तीन मीटर सम्मा लामो होना सक्षान, adult tapeworm, र यह को जुन अंटेरियर हो, तैसल्या होना, इसकोलेक्स, इसकोलेक्स को पछारी पत्ती को स्यान हो रिजन राइग्राम राइग्राम, र बाकी को जह जती पाढ़ साल चन, तैसल्या होना, य Ned लाई скorlex पनी वहने श्यानो हो नेक यो प etti श्यानो पोर शान। यो unsegment वहने तरह Christian चाहिबола divided in to many similar segments. नियहा प्रथे हेस्ट यहटा segment लाई proglutad हो प्रघ्लोटेट सरू को maturity कहीं सांबले अगारी को immature बिच वाला मैच्यूर प्रोगलोटीड र पचारी को ग्रैविड प्रोगलोटीड एक चोटी इसको शेप अन साइज को पुरहा है एलो द बादी इस इलोगेटेद और्सो वेंटरली फ्लाटेन पने को द द आर्सल र वेंटरल साइबाता फ्लाट डॉर्सल रवेंटरल, माचाहरू लेटरली कम्प्रेस्ट हुन चान, तिनिर्गू बाड़ी, यो डॉर्सो वेंटरली फ्लैट हो, लाइक रीवन और टेप, मेजरिंग एबाउट 2-3 मीटर्स इन लेंथ, दुई देखी 3 मीटर सम्मा लामा होना सक्षे, यूजवली ओपायक वाइट कलर को हुन चान, सेतो, तरह, क्रीम कलर, येलो कलर अथवा ग्रे कलर का टेप वर्म सरुपनी भेटिं चान, अंटेर एंड अप द बाड़ी, नैरो, स्यानो, स्मॉल, विच ग्राजुवली वाइडेंस, पोस्ट्रियरली, विस्तारे फराकिलो होते जाने, अनि निर स्यानो, थेखेंचा, जन GLOBULAR, भनेको SPHERICAL लेंसे, GLOB-like, फोस्टारे में पोस्टारे में चान, अनि यो स्यानो, हेडर, जा हम एक्राज।, अनि यो С्यानो, हेड ये अइसको बाड़ी, बाड़ी, स्यानो, हने द निरू सारुआ बाड़ी, पने बाड़ी, माह और तर् स्टेप वर्ण को हेड हो यहां यो ग्लोब लाइक बाउट वन मिलिमेटर इन दामेटर अनि यहसको एंटरिन मा यहोटा फ्लैक पोर्शन देखिंचा इस वन कॉल्ड रॉस्टेलम रॉस्टेलम को वरी परी चारे दिर दुई रो मा हुख सरु हों चांग दुई रो मा इन अनि यो ग्लोब लाइक जुन इसकोलेक्स तेसको प्रतेक एंगल मा बनाले क्वाद्रेंट को चारोटा एंगल तरही साबले यहां चारोटा पावरफुल सकर्स हरु चांग यहोग्स र शकर्स इन वले मिले रा फार्म अटाच्मेंट दीने गर चांग ती कुरारों ने यह इसकोल असुआरोब क्या अटाच्मेंट अटा ऊटाच्मेंट अनि र शरतांवरा मिले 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 चांग कर्सेंट आतुमा चांट जिक आत टाम से कंट समस्कप्परे कीषिकमेंट टी की को अब आउने एस्ट्रोविला को समन्ना। एस्ट्रोविला फॉर्म्स मेजर पार्ट अब दो बोडी। मेजर पार्ट पार्ट ने हो जुन हाइली सेग्मेंटेड। यह समां करीब-करीब 8 सहे देखी 1000 प्रगलोटिट सरो चांग। 8 सहे देखी 1000 सेग्मेंट जरो। 50 सेय रेभू करीब आउने था मेल पार्ट पहले उर्डक जरो। 25 प्रगलोतिट आखनाल फ्रगलोटिट मेरा अधर्मेंट उर्माphin आपड्माप्रोडाईल। दुबई, male और female reproductive organs भये का Proglotis BR, alternate common gonopore Proglotis को साइड मा Gonopore देखना बने को genital opening यहड़ा Proglotis मा यदी right side मा चाभने Next Proglotis मा Left side मा फेरी और को मा Right side मा यह से लिदा alternately arranged gonopore शालु देखना बने को proglotis मा Proglotis को समद में आउ लेखे को प्रोगलोटेट्स बियर अल्टरनेट कॉमन गोनुपर्स. डिपेंडिंग अपान दा मैचुलिटी अफ रिप्रोडुक्टिव अर्गन्स, दा प्रोगलोटेट्स आर अफ थ्री टाइप्स. मिले सुन्हों भने आतिये, अगारी को इम्मैच्योर, यसमा रिप्रोडुक्टिव अर्गन्स हरू, खासे डेबलप भायको हुदेनन, अथबा मैच्योर हुदेनन, पहला इम्मैच्योर, देन मैच्योर, और को हो मैच्योर प्रोटेट्स, यसमा रिप्रोडुक्टिव अर्गन्स हरू, डेबलप भायको हुदेनन, अनि brought this, these are anterior 200 probloyatats, अगारीको 2sya probloyatat जाती इमङचीर हुँचन, with reproductive organs not matured, not developed. नि बीच्वाला, mature probloyatats, these are middle 150 probloyatats, having mature reproductive organs. Fertilization occurs in these segments, fertilization जाएं यह हुँचा अनि ग्रैविट प्रविलोटेट्स पचारी का प्रविलोटेट्स पोस्टेर हुँच पोस्टेरियर हुँच पोस्टेरियर 650 segments having branched uterus uterus जहां एग शरु डेवलप गरजां so uterus with seven to thirteen lateral branches on each side and thousands of eggs युटा uterus वित्र करीकरी तीस हजार देखी चालिस हजार एग शरु हुचा प्रतेक ग्रैविट प्रविलोटेट्स मा यती ठूलो संख्या मा एग शरु हुचा ये शरी two to three meter long body मा करीव-करीव 800 देखी 1000 segments शरु अनि तिनेहरु मद्दे करीव-करीव 650 posterior segments शरु है ग्रैविट प्रतेक ग्रैविट प्रतेक ग्रैविलोटेट्स मा 30,000 to 40,000 एग शरु हुचा ये लार्ज नमबर अफ एग्स इन देर बोड़ी अब आउने इनिरको life cycle remember Taniasoleum digenetic parasite हो digenetic भनाले दुई योटा होस्त मा आपनो life cycle पूरा घरने योटा होस्त मैन जहां इनिरले sexually production देखांचन so man is the primary host अनि अरको host pig जहां इनिरले asexually production देखांचन अथवा larval phase development so pig secondary host, usual secondary host यहां दुवाटा heading मा डिस्काइब गरनू पढ़ने हो life cycle in man र life cycle in pig remember, humans कसरी infected होन जहनत human ko body मा यो टेप वर्म कुन रूप मा प्रवेश गर्शनत naturally, यो larval state मा र human undercooked बंगुर को मासु खाने क्रम मा infected होन जहनचन undercooked, कम पाकियो को, रम्ररी न पाकियो को जो भूटवा सेकुआ बन्चन त्यस्ता किसिम का undercooked measly pork बंगुर को खाने चलन त्यहां इसको infected माशु तियो खाय पची मानीश infected बन्चन र human ko body मा गय पची जहन रिछन का चारी naturally along with food तो जहां बंगुर को माशु खाने चलन त्याहां इसको इन्फेक्शन को समफबना पड़ी, यहां दुए अधा होस्ट मा जुन इनर्गो जीवन चक्र पूरा गड़ेगो देखिंच, man is the primary host, यहां डाइग्राम मा अधिपट्टी जुन देखायेको यह सब human body मा डेवलपूने stage जरुछन, भोजन संग, जब यह यह लार्व रेष्टेज जसले हों शेष्टी सर्कस लार्वा, human elementary canal मा इंटर गर्चन, बनाले जसले हों इन्जेशन, इन्जेशन पछी, इस्टमक मा आउटर लेयर डिजॉल होंच, तर यो लार्वा फ्री हुने हो, इंटेस्टाइन को रिजन मा, जहां अरु इन्जाइम ले आउटर सपय मेंब्रेन चरू, डिजॉल होंच, लार्वा डाइजेस्ट हो देना यो डेवलप गर्चन, विस्तार है डेवलप्मेंट को क्रव मा, इसको अगारी पटी को पूर्चन माथिव निश्के राऊने, यहां लेकिया चा, एक्स वैजिनेटर स्कॉलेक्स, मादा संच गर्चन, यो मैचियोर भय पची यूजियोर मा देखिंचा, युज़ियोर मा देखिंचा, सल्फ फर्तिलाइएटो जुइ लोड़चार वोटा डिर्कली रिलेस्ट गर्चन, यहां टिटाच भारनीशकां जुन इंफेक्त पर्चन को फEकल मैटर संग भाह पुग्ड पर्ग जुन कंतामिनेटर हुनु पर्णे हो लार्वी चंग तरह मन्चन मिजली पर्ग पर्ग मीट पंटेनिंग 60 सर्कस लार्वा लाह मिजली पर्ग मन्चन लार्वा बिकम्स अटिब अन्रीचिंग देश्माल इंटेस्टाइण कारण त्यां पुग्दा सम्मा सपई आउटर प्रोटेक्टिव कवरिंग डिजॉल पहरा जांचा इट्स प्रोस्कॉलेक्स इभाइजिनेट्स जुन भीत्र लुके को हिदेन इम्मैचियोर इस्कॉलेक्स त्यों बाहरा आउँछाँ इभाइजिनेट्स इभाइजिनेट्स इन्टो इस्कॉलेक्स त्यों इंकर वनले अटाइच वहरा जाने हुक रस्वकर को मदब लाया इंटेस्टाइन को वाल संग अटाइच गर संग नेक बिगिंस तो प्रोद्ट्स न्या सेग्मन सेरु बनाओने काम सुरू हुन्चन अग्या वर्म बेकंस एडल्ट इन वर्म विक्स वनेको सारे दू तीन महिनामा 12 week मा इने रूप चाहे अडल्ट भाया रगाया। Due to presence of usually a single tapeworm in a host, योटा होस्ट मा प्राय योटा ही tapeworm मुंचन, self-fertilization is of usual occurrence, प्राया इने रूमा self-fertilization नहीं देखिन चाह। Remember, प्रतेक segment हर्माप्रोडाइठो, त्योह हिसाबले। The average lifespan of the tapeworm is about 25 years. एक चोटी infection भावने, यो आरको 25 बर्समा शर्वाइब गरी रहांचा। Infected person को, intestine मा। Small groups of gravid proglotids, कही, gravid proglotids हरू पछारी को, detach regularly from the posterior part of estrobula, which pass out of the fecal, which pass out of the body, along with fecal matters of the host. And the eggs are viral, or estrobula viral. On reaching outside, the gravid proglotids and the uterus degenerate, भावने पछी, ब्रेक्दाउन गर्छान, and the eggs are set free. अनि यहां देखायको यो bronzed uterus, जुन gravid proglotid भित्र हो, side मा यहां देखी रहाचा गोनपूर, यही uterus भित्र, 30,000 देखी, 40,000 एग शरू हुँँचन, इग शरू detach गर्छन, release गर्छन, degenerate भावने. अनि यहां देखायको उसको एग, ध्यान दिने हो भने, भित्र, छावटा हुक भएको hexacanth egg, अथवा hexacanth embryo को बाहर पटी motocovering. यहां बंचन, onchospher, अथवा onchospheral membranes, यो motocovering ले गर्दा, करीब-करीब 2 महिना सम्हा भायाबल, यो माटो माँ एक शरू release हुँँचन, रा त्यहां 2 महिना सम्हा भायाबल हुँचन. कुने पिग, यदी भोजन शंग, यसलाइ इंजेस्ट गर्याचा भने, अब यसको जीवन चाप पिग को बाडी मा सुरुँचन. यहां ते एक को सम्हा लेखा चन. The eggs are spherical and brown in colour. These measure about 31 to 43 mu in diameter, embryo is 6 hooked, चावटा हुँचर हुँचन निसमा भीत्रलुके को. And so it is called hexacanth. The hexacanth together with all the membranes surrounding it is known as onchosphere. It remains viable for about 8 weeks. 2-2 महिना सम्हा भायरबल हुँचा. And if the pig has a fecal matter or egg, भोजन सम्हा इंजेस्ट गर्योगने, यहां लाप साइकल फेरी पिग मा सुरुँ होना जाँचा. So life cycle in pig. Pigs get infected by eating the fecal matters containing onchosphere. On reaching the stomach of secondary host, the onchosphere loses its outer coverings due to the action of gastric juice. Outer membranes dissolve. The hexacanth then enters into a small intestine. The hexacanth membranes dissolve. The hexacanth membranes dissolve. And the embryo becomes active. With the help of six hooks and penetration glands. The hook is clear. Outer membrane dissolve. With the help of the penetration gland, this embryo penetrates the intestinal wall. And the blood vessel penetrates the blood vessel. The blood flow. Then the hook will discharge the discharge. And the blood circulation. It enters into intestinal wall. With the help of six hooks and penetration gland. Within next 10 minutes, the hooks are set off. Discharge the discharge. And the embryo now starts moving with blood circulation. Passing through various organs. Blood like different organs. So various organs. It finally reaches the striped muscles of tongue. Striped muscles. Remember, voluntary muscles. So different organs voluntary muscles. These organs are different organs. These organs are different organs. These organs are different organs. Tongue, neck, thigh, eye. Different regions are different. Here, it settles to develop into a bladder worm. Now, these organs are different organs. Here we can see. Now, this organ hasration,ney, body. Now, its organs are expressed in the belly. Like, implant, heart, liver, and kidney and brain Pression. Depending on the position or the location. This organ will also be in the home. This organ occurs and has a parent and a host, image of the animal. इसने टीक्रीब्र मुल्म वाबम आपड़ा बासलस्यार्ब। ये श्ट्यम फ्ली। भीध आपाल। यदि यसको किसम को इन्फेक्ट बंगुर को मासु कसेले रम ररी नपाके को अबस्थामा खाई दियो भने यी लार्वा हरो human body मा पुक्षान रा फेडी यसको life cycle continue गर्षान और को होस्ट माँ सो यहां एक्षोटी फेडी है रों the embryo absorbs tissue fluid and grows to a size of 4.5 by 8 millimeter or even more it develops a central cavity filled mainly with blood plasma the wall of anterior end invaginates an anterior end ko wall and forms a knob like structure called inverted scholics or pro-scholics sectional view मा हम यह यह pro-scholics यहां देखे रहा चौं यह भीत्र मुझा pro-scholics having minute hooks and suckers formation of bladderworm is completed in about 10 weeks it leads an inactive life and remains viable for several years it is infective to man and can grow only when ingested by man यदि यस्तो किसिम को बंगुर को मासुपने मानिस ले खायो रम्रे रिन पागे को मानिस इन्फेक्टेड भायरा जांचन otherwise यो तेशे वस्तमा रे रांचन so यहां लेखे अचा यदि कसे ले खाई दियना भने otherwise it dies and later becomes calcified so mode of infection के हुना सक्षामता हमी सिधा सिधा क्लेर हुना जांचा mode of infection हो ingestion of undercooked मिजली पॉर्क contaminated बंगुर को मासुपनेंग शिष्टी सर्कस लाभी however through contaminated food and water man may also serve as secondary host usually तब बंगुर हुए इसको secondary host यदि कुन ही तरीका ले contaminated प्रदुसित भोजन पानी को मदद ले मानिस को body मा आयो बने मानिस पने infected होना सक्षान लाभा बादा अनि त्यों केस मा मानिस के body मा यस ताल सिष्टी सर्कस लाड़ भी हरू उसको body को different पार्ट मा गई रते यार होना सक्षान जुन जाहें उसको लागी लीथल होना सक्षान remember infection through अथवा infection with सिष्टी सर्कस लारवा लावंचन सिष्टी सर्कोसिस और infection with adult called 10 years incubation period हो 8 to 10 weeks आर देखी 10 हपता सम्मा रोग का खासे लक्षन देखी देना पारसाइट को इंतरी पच्छी पहें आनी जस्पची फेरी रोग को लक्षन रोग आऊचन पैथोजेनेसिस मा कुन रोग लक्षन के होता है आईवांचन adult tania causes taniasis adult ली गरदा हुने रोग लाए भांचन taniasis while the disease caused due to cysticercis larva is called cysticercocis taniasis को केश्मा के होंचा तो यहां लेका चाहा taniasis is indicated by a variety of symptoms different symptoms होचां तिसमादे abdominal discomfort remember adult worm intestine मा बसने हो तो इस आपले abdominal discomfort बने को पेत मा दूखने समस्या chronic indigestion apach indigestion का problem हरो anemia, lack of blood, weakness, intestinal disorders so digestive problem शरू intestinal disorders शरू देखें चाहे तो केश्मा को पेशन मा irritation caused by hooks and suckers suckers हरा, hooks को attachment तेसले irritation देखांना सक्षां इंटेस्टाइनल वाल मा may induce reverse peristalsis ulto भाहरा उचन पेरिस्टाल्स तला ती रनन भाहरा माथी ते नाउचन leading to auto infection यदि ग्रैविट प्रोगलोटिट शरू माथी तीर नाई आयो stomach भीत्र आयो भने auto infection पनी होना सक्षा cysticircosis जुन लार्वल स्टेज ले गरदा हुने infection हो, cysticircosis is far more dangerous to taniasis यवो लार्वा यदि brain shell शरूमा गायरा बशी दियो भने तो विभिन किसिम का nervous disorder समेत लिया हुना सक्षा so hexacanth may enter the brain and may cause epilepsy paralysis and even death अब आउने prevention and control मास नेका सरी treatment हरू के हुना सक्षा यवटा कुरोते एकदमे क्लियर हुँँच कि यश्तो किसिम को बंगुर को मासे यदी अब्वाइड गरने अथवा राम्रारी कुक गयरा मात्र खाने त्योह हिसाब को यहां हिरों अब्वाइड अंडरकूग मिजली पॉर्क अंडरकूग कम पाके को यस्तो किसिम को मासूग अब्वाइड गरने हो तो अब्वाइड ओपेन डिफिकेशन किना मने फिकल मैटर मंने खाय रहा बंगूर लेने इसला कि इसलाब खाद गरने ने तो ओपन डिफिकेशन घृट बीट खुला थायों यह पर धिब्दुपजल होनू पर यह पर दिफिकलमैटर को बने को यूज फ़िकलमैटर ने to avoid contaminated food and water रा सिष्टी सर्कस लार्वा को इन्फेक्शन वाटा मास नालाई तर contaminated food and water राटा पनी बाचनू परने हो so contaminated food and water राटा पनी बाचनू परने ओपन डिफिकेशन लाई बैन गरना लगाऊने ने प्रोपर सीवेज डिस्पोजल होनू परने रा अंडर कोग्ड मिजली पॉर्क एभाईड करने यति अस्तेप अप्लाई गॉर्य होने यह तर प्रेश्टी सरकोसिस बाटा पांचना मदत पनियाओ अचाना आजए अधाइड सब्सक्राइड शाकिन चाना मास एजूकेशन पब्लिक एधाइड जाएड़ना अब आउने ट्रीटमेंट को बुरू हो इंफेक्शन बेने आले हो हने अधाइड सब्सक्राइड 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 सब्सक झाल